हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफडेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ नवास चरीफ और उनके एहले खाना के खिलाफ एक तसाब अदालत में नेब रेफरेंसिस पर समात कल होगी नवास चरीफ, मर्यम और कैप्टिन सफदर इस्लामाबाद पहुंच गाए नेब कोट साबिक वजिर आजम के खिलाफ तीनों रेफरेंसिस यकजा करने के मौमले की समात करेगी पी टी आई ने इंतखाबी इसलाहाद बिल 2017 के खिलाफ अदालत उद्मा का दर्वाज़ा खटकटा दिया दर्खास में कहा बतार रुपने कौमी इसम्बली नाएहली के बाद नवास शरीफ पार्टी सदारत के भी एहल नहीं रहे बेल कल अदम करा देने की स्तदा भी कर दी सानिहल बल्दिया के मरकजी मुल्जिम हमाद सिदीकी की वतन वापसी से कुछ सियासी कुट ने तश्वीश का शिकार मुल्जिम को वतन वापसी से रोकने के लिए सरगर्म हमाद सिदीकी के तहल काखेज इंकिशाफात MQM और PSP रहनुमाओं के लिए मुश्किलाप खड़ी कर सकते हैं जराय का दावा आज भी डिफेंट करूआ हमाद सिदीकी को आज भी मैं अपनी बात पे स्टेंड करता हूँ पिर आज भी एक कन्विक्शन है कि उसने ये काम नहीं किया जो भी बोला बोला है जूट बोला है नमबर उसके बारे में जूट बोला है इल्जामात की ठोस बनियाद होने चाहिए इल्साफ के तकाज़े पूरे होने चाहिए और हर इल्जाम को अदालत में थाबिक होने भत्ता खोरी टार्गिट किलिंग या फिर खाले चीडने का मौमला शहर कायद में एक ही नाम गुंचता रहा सानिया बारा मई हो या बल्दिया टाउन फैक्टरी की आग मुकला को जिन्दा जलाने का वाकया या रशीद गोडिल पर कातिलाना हमला हर मौमले में हमाच सिदीकी के मुल्विस होने की बासगश क्या तमाम वारदातों की गुत्थी सुलच सकेगी कराची के बासी मिलियन डॉलर सवाल का जवाब जानने के मंतजर बल्दिया टाउन फैक्टरी को आग लगाने में सरकारी अफसरान अक्मल सिदीकी, मिर्जा आसिफ, अमीर अली, शाहनवास भर्टी ने सहुलत कारी की MQM से निकाले जाने वाले MNA सलमान बलोच का, DG रेंजर्स को खत दिल्खराश सानहे में धाई सासे जाएद अफराग जांबहा को गाए थे पंजाब हुकूमत को नई मुश्किल का सामना लाहर हाई कोर्ट का सानहे हाय मौडल टाउन की जुडिशल इंक्वाइडी रिपोर्ट पेश करने का हुकूम रिपोर्ट का इन कैमरा जाएजा लिया जाएगा अदालत का हुकूम, हुकूमती वकील के रिपोर्ट पबलिक न करने की स्तदा टेक्नोक्रेट हुकूमत ही पाकिस्तान के मसाइल का हल है इतसाब के बगएर इंतकाब का कोई फाइदा नहीं होगा तीन साल बाद इलेक्शन कराने चाहिए साबिकोर कमान्डर मंगला जैनल तारिक रिटाइट की प्रोग्राम आज राना मुबश्यर के साथ में गुटतगो इसको एलेक्शन से हम ठीक नहीं कर सकते हैं यही एलेक्शन होगा यही गवनन्स का सिस्टम होगा यही पलिटिकल पार्टी होंगी लहादा जो मैं जो समझता हूँ इसमें हमारा एक सिस्टम कलैप्स होगे इस सिस्टम को हमें ठीक करना पड़ेगा हलका बंदियों के मौमले पर वफा की वजीर मीर हासल बेजिंजो ने पीपल्स पार्टी पर यू टर्न लेने का इल्जाम लगा दिया प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू करते हुए कहा नवास शरीफ को गिरफतार भी होना पड़ा तो इलेक्शन 2018 वक्त पर होंगे नवास शरीफ के इन पे आपको बिलकुल इस बात को कंफर्म करता हूँ कि वो कमिटे इंप फर अलेक्शन 2018 उन सब की राए के 2018 में अलेक्शन होने चाहे कुछ भी हो जाए चाहे उनको चुप करना चाहे नवास शरीफ को गिरफतार होना पड़े तब भी 2018 में अलेक्शन होने चाहे बाश हो कबलस वक्त इंतखाबात का मतालिबा मुस्तरद हुक्मरा जमात का आगले इंतखाबात वक्त पर कराने का ऐलान ऐसे निक्बाल कहते हैं पी टी आई खाफ जदा है वो चाहती है कि आम इंतखाबात सैनिट इलेक्शन से पहले हों क्योंके उन्हें पार्टी में बगावत का खच्छा है अच जून को ये असेम्बली अपनी मुदद पूरी करके तहलील होगी उसके साथ दिनों के अंदर आम इंतखाबात को इनकाद करना यकीनी बनाना आईनी जिम्मेदारी है लहाजा अगस्त के पहले हफते में आम इंतखाबात बरवक्त मुनकद होंगे नवास शरीफ समय तमाम सियासी लीज़्ों को हटाने का धंदा पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक जारी है कोई साथिश पहले कामयाब हुई और नहीं आएंदा कामयाब होगी वजीर रेलवे की मीडिया से गुफ्तगू कहा कि कोई जबर का जंडा मकबूल का यादत कोई सियासत से बेदखल नहीं कर सकता जो भी हमारे टीम के कैप्टन बने है जर्दारी हो या शरीफ वो अपने लिए बैटिंग करते हैं उन्होंने कभी पाकिस्तानी कौम के लिए नहीं खेला इमरान खान ने एक बार फिर कबलेज वक्त इंतखाबा का मुटालबा दोहरा दिया कहते हैं कि नवास शरीफ और आसिब जर्दारी अपने लिए बैटिंग करते हैं उन्होंने पाकिस्तान के लिए कभी नहीं खेला दोनों रहनुमा बताएं कि उनके पास पैसा कहां से आया पीपल्स पार्टी वक्त पर इंतखाबात कराने के मुटालबे पर डट गई कुर्शीद शाह कहते हैं इलेक्शन पिछली मर्दम शुमारी पर कराने में कोई हर्ज नहीं लेकिन इंतखाबाद 2018 ही में होने चाहिए नवास शरीफ के करीबी साथी ही उनके खिलाफ साज़िश कर रहे हैं अब बड़ी क्रियर है कोई यू टांड नहीं लिया है हमारे परे दिलिवर्शन से अधिकर आम है खास नहीं है कि नवास शरीफ के अपने जाहिए को लोग रखे जो कोई खिलाफ साज़िश करते हैं वो कहता है न उंगली का इशारा उसकी पार्टी कभी इक्तिदार में आई ही नहीं सकती सिंध इसम्बली ने भी कौमी औ सुभाई इसम्बलिया तोड़ने और कबल अस वक्त इंतखाबात का मुतालिबा मुस्तरद कर दिया पीटी आई के मुतालिबे के खिलाफ करारदाद मन्जूर निसार खोडों ने मुतालिबा अवामी राए पर हमला करार दे दिया उसको वोट बिले थे कि तुम पांच साल काम तेरा पर्फारमन देखेंगे जाये तुम आपोजिशन में बैट तो या हुकुमत में हो तुमें पांच साल करके दिखाना है कि क्या करते हो और वो अपने ही वोटर की खुद इंसल्ट कर रहा है खुर्रम शेर जमान ने जम्हूरियत को दो नमबर करार दे दिया आप खड़े होके इतरास तो जरूर करते हैं आपरियत के उपर लेकिन अगर आप बाहर जाके आवाम से पूछें तो आपकी लोगों की वज़ा से उस आपरियत में भी लोगों को ज़्यदा फाइदा हुआ हुआ है बने जम्हूरियत के अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में फाइरिंग पाकिस्तानी सिफारती एहलकार नईयर एकवाल शहीद मक्तूल एहलकार को घर वापसी के दोरान निशाना बनाया गया अफगान नाजिम लूमूर के दफ्तर खारिजा तलबी इहतजाज रिकार्ट कराया पाकिस्तानी एहलकारों को फूल प्रूफ सिक्यरिटी देने का मतालबा आर्मी चीफ की तहरान में इरानी हममनसफ से मुलाकात पाक इरान सरहत पर सेक्यरिटी इंतजामा बेहतर बनाने पर जोर दिया जैनरल बाजवा इरानी वजीर खारिजा जवाद जरीव से भी मिले आर्मी चीफ को गार्ड ओव ऑनर दिया गया पैनामा हंगामे के बाद पैराडाइस लीक्स ने तहल का मचा दिया दुनिया भर के कई मुक्तदर चेहरों के मुबयन आमालियाती जराइम का कच्चा चच्चा खुल गया मलिक अबरतानिया अमरीकी सदर डानल्ड ट्रम्प के 13 साथियों पाकिस्तान के साबिक वजिर आजम शौकत अजीज समयक कई अफराद के नाम शामिल पंजाब में स्मोग ने इकजाम जिन्दगी मौक्तल कर दिया मुक्तलिफ शेहरों में हद देने गास सिफर मोटर वे बंद कर दिया गया मुक्तलिफ आजिसात में तीन अफराद जाम वहक, बीस से जायत जखमी, लाहर एरपोर्ट पर परवाजों का निजाम दरहम बरहम चाहरी बरादरान नेब लाहर के दफ्तर में पेश, आमधन और असासाजात की तवसिलात जबा कराई नेब हुकाम के शाहरी शुजात और परवेजिलाही से जायदात से मुतालिक सवालात परवेजिलाही कहते हैं नेब हमें खौफजदा नहीं कर सकता, हर दोर में जूटे मुकद्दिमात काहम किये गए जो हमारी चेकिंग कर सकते थे हर लिहाज से, वो ये करते भी रहे हैं तो इसलिए हमें कोई खौफ नहीं है तहकीकात के हवाले से या कोई केस के हवाले से असासा जात रेफरिंस की लटक्ती तलवार, चेर्मन नेब ने साबिक वफा की वजीर अरबाब आलमगीर, साबिक मुशीर आसमा अरबाब और वजीर आला बलुचिस्तान, असलम रईसानी के खिलाफ तहकिकात जल्द मकमल होने का इंदिया दे दिया जहانگिर तरीन ने नाइली केस में आफशूर कमपनी की ट्रस्ट डीड सुप्रीम कोट में जमा करा दी ट्रस्ट डीड के मताबिक जहांगीर तरीन और फैंगली ताहया देनीफिशरी है जहांगीर तरीन कोट तरस्ट की आमदनी की तकसीम का मुकमल अख्तियार है मुकद्दमे की समात आज दोबारा होगी सिंद असम्बली और सैनिट इजलास में महंगाई की दोहाई MQM ने दोनों एवानों में टेमार्टर की कीमतों में इजाफे का मौमला उठाया सिंद असम्बली में कामरान अक्तर टेमार्टर लिए पहुंच गए कहा कि अब शोहर बीवियों को सुख्वे में टेमार्टर देते हैं टेमार्टर तक्रीबन दो सुरुपाय किलो जो है वो भिक राए आज कल शोहरों ने अपनी बेगमाद को बतौरे तौफ़तन देना शुरू कर दिया यह टेमार्टर राइविन्ट से खानेवाल सेक्शन के दरम्यान रेलवे के जदीद सिगनल सिस्टम के टी सी बॉक्स चोरी कर लिए गए पुलीस ने मुकद्दिमा दर्च कर लिया ताहाल कोई गिरफ़तारी अमल में नहीं आई झाल झाल झाल